First app इस लिस्ट में हम चलते हैं quickly M launcher. M launcher का मतलब आपको यहाँ पर क्या मैं आपको बता देता हूँ। एम लॉन्चर ये कस्टम लॉन्चर है जो आप अपने डिवाइस में ट्राई कर सकते हैं और इसकी सबसे अच्छी चीज़ ये है कि बहुत सिंपल है, कोई आइकन नहीं, कुछ नहीं, लेकिन एक्चुअली में क्वाइट फास्ट है। और ये एक ओपन सोर्स एंड्रॉयड ऐप है, so that's a very interesting thing. अब देखिए अगर आप स्वाइप करेंगे, फॉर एग्जांपल इसमें स्वाइप राइट करूंगा या स्वाइप लेफ्ट करूंगा बेसिकली, तो आपको यहाँ पर कैमरा ओपन होता दिखेगा और आप इसे कस्टमाइज़ कर सकते हैं जो भी आपको चूज़ करना हो। आप बस यहाँ पर होल्ड करेंगे, उस हिसाब से आप यहाँ पर आइकन्स को, जो बेसिकली ऐप्स को ऐड कर पाएंगे। और जहाँ तक बात आती है इसके फीचर्स या कस्टमाइजेशंस की, बहुत सारे ऑप्शंस आपको इसमें इनबिल्ट देखने को मिलते हैं। फीचर्स बोल लीजिए, कस्टमाइजेशंस बोल लीजिए, बहुत सारे ऑप्शंस हैं। कोई ऐड इसमें आपको देखने को नहीं मिलेगा। एंड डजेंट मैटर कि आप कौन सा डिवाइस यूज़ कर रहे हैं, डजेंट मैटर कि आप कौन सा एंड्रॉयड वर्जन यूज़ कर रहे हैं, किसी भी एंड्रॉयड वर्जन में किसी भी डिवाइस में ये लॉन्चर काम करेगा। फॉर एग्जांपल अगर आप मी you I hyper O S जैसा यूज़ यूज़ कर रहे हैं, वहाँ पर आपको शायद जेस्चर्स काम करते नज़र नहीं आएंगे, लेकिन उसके अलावा आपको कोई मेजर इशू देखने को नहीं मिलेगा। You will be able to use it. आप देखिए मैंने इसको चेंज करके, जैसे कैमरा था पहले उसको मैंने चेंज करके सेटिंग्स कर दिया, तो जैसे मैं स्वाइप करूँगा तो मेरे यहाँ पर डायरेक्टली मैं सेटिंग्स को ओपन कर पाऊँगा। इस तरह से बहुत सारे ऑप्शन हैं, तो आप इसे अपने हिसाब से कॉन्फ़िगर कर सकते हैं, अपने आप से अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर सकते हैं ऑप्शंस के बारे में। Yes there are a lot, तो इसे ज़रूर चेकआउट कीजिए, लिंक मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पर चल के आप इसे download and install and use कर सकते हैं। सेकंड ऐप जो इस लिस्ट में हमें देखने को मिलेगा that is smart spacer. काफ़ी टाइम पहले मैंने इसको चूज़ किया था और इसको ऑलरेडी शेयर किया था, लेकिन अब हम बढ़ते हैं इसमें कुछ एक तो फीचर्स के लेके जो कि काफ़ी अच्छे हैं। फॉर एग्जांपल अगर आप यहाँ पर देखेंगे, मेरे पास यहाँ पर मीडिया प्लेयर का ऑप्शन भी देखने को मिल जाएगा। तो बेसिकली अगर आप एक पिक्सल लॉन्चर यूज़ करें या फिर कोई ऐसा लॉन्चर यूज़ करें जिसमें आपको at a glance widget included देखने को मिलता है, उसे आप बिल्कुल बिना किसी इशू के, बिना रूट के कस्टमाइज़ कर सकते हैं। उसमें आप एडिशनल चीज़ें ऐड कर सकते हैं, हर चीज़ आप प्रॉपरली ऐड कर पाएंगे। बस आपको इस ऐप को सेटअप करना है, जो कि आप ऑन स्क्रीन इंस्ट्रक्शन से कर पाएंगे। ऐड टारगेट में चलने के बाद कौन सी चीज़ आपको चाहिए उसे आप चूज़ कीजिए। फॉर एग्जांपल अगर मुझे टॉर्च को चूज़ करना है, that is it. उसके बाद क्या होगा, मैं इसको यूज़ कर पाऊंगा। अगर आपको इसे चूज़ नहीं करना है, आपके पास ऑप्शंस काफ़ी सारे अवेलेबल है। मैंने टॉर्च को इनेबल किया और आप देखिए मुझे एट अ ग्लांस में ये चीज़ देखने को मिल चुकी है। बाय एनी चांस अगर ये चीज़ अवेलेबल नहीं है तो आप इसे इनेबल या डिसेबल कर पाएंगे। बहुत ही ईजी स्टेप्स हैं, लेकिन क्वाइट अंडररेटेड ऐप है, इसे मिस मत कीजिए। और ये आप अपने डिवाइस में बिल्कुल फ्री में डाउनलोड एंड इंस्टॉल कर पाएंगे। इसमें काफ़ी सारे प्लगइन्स भी देखने को मिलते हैं, जो मैंने इसके ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो बनाया है। अगर आपको वो चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, मैं आपको वो भी बता दूंगा जहां पर आप इसे सेटअप कर सकते हैं, कैसे सेटअप करना है बाय एनी चांस अगर आपको ना पता हो तो। नेक्स्ट ऐप जो इस लिस्ट में अवेलेबल है उन यूज़र्स के लिए जिनको बाय एनी चांस आईफोन का आईओएस का कंट्रोल सेंटर अपने एंड्रॉयड में इनेबल करना है, जो कि एक्चुअली में काफ़ी अच्छा लगे, काफ़ी स्टेबल तरीके से काम करे, तो वो आप इस ऐप को ट्राई कर सकते हैं। इसका लिंक मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन में। आप स्वाइप डाउन करेंगे, आप देखें आपको एग्जैक्टली आईओएस स्टाइल में कंट्रोल सेंटर देखने को मिलेगा, जिसमें कुछ शॉर्टकट्स वगैरह भी देखने को मिल जाएंगे जो आप अपने हिसाब से ऐड कर सकते हैं।
फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पर ऐप्स का शॉर्टकट ऐड करा है जो कि मैं अपने हिसाब से चूज़ कर सकता हूँ। और आप देखिए आपको यहाँ पर एक हल्की सी एक एरो देखने को मिल रही है, एक पिल साइड देखने को मिल रहा है जिसको आप इनेबल करेंगे, उसके बाद आप इसको सेटअप कर पाएंगे और इसको यूज़ कर पाएंगे। कौन सा ये ऐप है, कैसे इसको चूज़ करना है वो भी मैं आपको बताता हूँ। इस ऐप का नेम है कंट्रोल सेंटर, लिंक मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी। इसमें आपके पास कुछ ऑप्शंस अवेलेबल है कस्टमाइज़ करने के लिए। सो फॉर एग्जांपल अगर आपको इसकी बैकग्राउंड को चेंज करना है वो आप अपने हिसाब से कर पाएंगे। जो भी बैकग्राउंड आपको बेटर लगे उसे आप चूज़ कीजिए, click on apply, that is it. उसके बाद ये चीज़ काम करना शुरू कर देगी और इसको आप अपने हिसाब से चूज़ कर पाएंगे। जैसे कि मैंने आपको बताया ऑप्शंस इसमें भी आपको काफ़ी सारे देखने को मिलते हैं कस्टमाइज़ करने के। तो जो भी आपको चूज़ करना है, आप कंट्रोल सेंटर में जो जो ऑप्शंस को ऐड करना चाहते हैं, किसी थर्ड पार्टी ऐप को ऐड करना चाहते हैं तो वो आप कर पाएंगे। ऑप्शंस बहुत सारे अवेलेबल हैं। तो yes, no issues with that, आप इसे चूज़ कीजिए, यूज़ कीजिए। और अगर आपको ये ऐप अच्छा लगे तो इस ऐप को ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर आपको अभी तक ये वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिए, बिकॉज बहुत इंटरेस्टिंग से ऐप्स मैंने आपके साथ काफ़ी सारे शेयर करे और भी आपको देखने को मिलने वाले। नेक्स्ट ऐप जो इस लिस्ट में आपको देखने को मिला है इसका नेम है डिस्की। इस ऐप का बेसिकली मतलब आपको ये देखने को मिलेगा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि कौन से फोल्डर में कितनी स्पेस आप यहाँ पर कंज्यूम कर रहे हैं, आपके डिवाइस में कितनी गीगाबाइट्स, कितनी जो स्पेस है वो फ्री है, कितनी यूज्ड है। और आप देखिए फॉर एग्जांपल ऐप्स इतने हैं और एंड्रॉयड ओएस ने कितनी यहाँ पर स्पेस कंज्यूम करी है, कौन से फोल्डर में कितना बैकअप है, हर चीज़ आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी जो एक्चुअली में काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल हमें देखने को मिलता है। सो बहुत ज़्यादा यूज़फुल हो सकता है काफ़ी सारे केसेस में। आप देखिए आपके पास ऐप्स और एंड्रॉयड ओएस का ऑप्शन भी देखने को मिलेगा, उसके अलावा कुछ नहीं है। सो फॉर एग्जांपल अगर मैं ऐप्स ओपन करूँगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं कौन से पर्टिकुलर ऐप में यूज़र डाटा कितना है, कैश कितना है, तो ए बी के कितना है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कैश मेमोरी को आप क्लीन कर सकते हैं, लेकिन उसके अलावा इसमें कोई सेटिंग्स नहीं है, कुछ नहीं है। तो मटीरियल यू थीमिंग के साथ ये कुछ चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी। तो यस, ये ऐप आपको काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल लग सकता है काफ़ी सारे केसेस में। इसे मिस मत कीजिए क्योंकि इसमें आपको कोई ऐड देखने को नहीं मिलेगी, तो ज़रूर चेकआउट कीजिए। इस लिस्ट का last but not the least we have HeliBoard, और इस ऐप के नेम से आप जान चुके हैं कि ये गूगल कीबोर्ड का एक अल्टरनेटिव हमें देखने को मिलेगा। अगर आप गूगल कीबोर्ड यूज़ नहीं करना चाहते तो आप आप इसे ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। बिल्कुल सिमिलर गूगल कीबोर्ड जैसा काम करेगा ये कीबोर्ड, लेकिन इसमें कुछ फीचर्स हैं जो बहुत ज़्यादा यूज़फुल हमें देखने को मिलेंगे। एंड फॉर एग्जांपल अगर आप देखिए मुझे यहाँ पर जो कीबोर्ड में यूआई देखने को मिल रही है वो भी काफ़ी सिंपल सी, यूनिक सी, मिनिमल सी देखने को मिलेगी। आप यहाँ पर देखिए सेटिंग्स का आइकन, अगर मैं यहाँ पर चलूँ तो जो मेरे पास ऑप्शन है कस्टमाइज़ करने के, उसमें आप एडवांस वाले ऑप्शंस में चलेंगे, आपको एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है फोर्स इनकॉग्निटो मोड, वो काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल है। तो बेसिकली ये इसका मेन रीज़न है जिसकी वजह से आपको इस ऐप को ज़रूर ट्राई करना चाहिए, लेकिन वैसे बाकी फीचर्स काफ़ी सारे देखने को मिल जाएंगे। तो ये सब चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। अगर आप इन सभी ऐप्स को पसंद करते हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए। सभी ऐप्स का लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में। This is thanks for watching. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिए।